ये एक दुखत घटना है फिर भी हो सकता है ये वीडियो देखते हुए कहीं न कहीं आपकी हसी छोट पड़े बाइचांस अगर हमारी वज़े से ऐसा होता है तो उसके लिए हमें अफसोर्स रहेगा क्या हो कहा रहा भाई नहीं मतलब बकरी बकरी का रेप कौन का था और वह भी सालों ने तब तक उसका रेप किया चब तक वह मान नहीं गई मार्केट में भी अगर ये लोग उस बकरी को बेच देते तो 3-4,000 रुपे की बड़े आराम से बिट जाती पास में जीवी रोड था सब के सब बहाँ चले जाते सब का काम आराम से हो जाता और उन्हें ये सब करने की जरूरत भी नहीं पड़ती हद्द है यार नहीं मतलब ये लोग खैर मजेैंर अपनी जगे कल हर्याना में ऐसा हुआ कि सुनते ही सबकी फट के हाथ में आ गई धीरे धीरे इन सब की दोस्ती परवान चड़ी और इस सुक्रवान नमाज पढ़ने के बाद इन आठ बहशी दरिंदों ने उस मासूम जानवर को अपनी हवस का सिकार बना डाला हारुन जाफर और सवाकर तीन का पता चल चुका है बाकी पांच का पता चलना अभी बाकी है दो साल की इस मासूम बकरी की मौत पे सोशल मीडिया में भी जम के आक्रोश है कई लोग केंडल माच निकाल ले हैं तो कई लोग सोशल मीडिया पर जेस्टिस वागोट की तक्तियों के साथ अपने अपने फोटो पोस्ट कर रहे हैं सेलिब्रिटीज भी इस मामले में पीछे नहीं है और बकरी के कातिलों को सक्ट से सक्ट सजा दिलाने की मांग कर रही हैं बकरी हम शर्मिंदा हैं तेरे कात्विल जिंदा हैं इस मामले में पर्सो ही जेल से जमानत पे बाहर आये आधिक पटेल का कहना था की देखो ये रेब की बात नहीं नहीं है पहले मोदी ने कहा था अगर हम सत्ता में आते हैं तो बेटियां सुरक्षित होंगी बेटियां तो दूर की बात अब तो बकरीयां भी सुरक्षित नहीं है मैं फिल से कह रहा हूँ उनके बसका कुछ नहीं है वो बस इस्तीफा दे दे और हर्याने में ये हुआ है तो खटड़ सरकार भी रिजाइन करे आज मेरी बाते सुनकर आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा सोच रहे होगे बस बकरी ही तो थी बिकार में मैं बात का बतंगर क्यों बना रहा हूँ मेरे भाई बात बकरी की ये उसकी जानकी नहीं है बात ये है कि अगर ये लोग बकरी का ये हाल कर सकते तो सोचो अगर इन्हें कोई बच्ची मिल जाती तो ये उसका क्या हाल करते ये हैरानी इस बात की ज़्यादा है कि बात बात पर लोगों के खिलाफ फत्वाजारी कर देने वाले मौलाना कहां है क्या इसलाम में ऐसे लोगों का रहना सही है इन लोगों के खिलाफ फत्वाजारी नहीं होगा क इन दरिंदों को इसलिए फासी ओम्रकैद नहीं होनी चाहिए कि इन्होंने रेप किया बलकि इसलिए होनी चाहिए तक कि in future कभी कोई बच्ची इन सेतानों का इन दरिंदों का शिकार ना बने अगर आप सहमत है मेरी इस बात से तो जाधा से जाधा शेयर करें मेरे इस वीडियो साथ ही अगर आप नए है इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूल लिए मेरे ये चैनल साथ ही ओ घंटे वाला बटन जरूद अबादें वालना नोटिफिकेशन की नाम पे आपको घंटा कुछ नहीं मिलेगा तो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में बहुत जलता तक के लिए गोड़ पाई